हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गेहूं के आटे से बनने वाली दो तरीके की चटपटे नाश्ते की रेसिपी। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए एक कप गेहूं का आटा ले लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें तेल डाल देंगे। तेल डालने से ये जो नाश्ता है बहुत ही खस्ता बनता है। तो अब हम आटे को मोइन करेंगे तेल के साथ। तो अच्छे से हमें मोइन कर लेना है। जितनी अच्छे से मोइन करेंगे उतना ही खस्ता हमारा नाश्ता बनके तैयार होगा। अब हम यहाँ पे पानी ले लेते हैं और थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हुए हम इसका एक डो तैयार कर देंगे। हम यहाँ पे सेमी सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो डो जो है हमारा बनके तैयार है। अब हम इसको साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे मैंने ली है तीन उबले हुए आलू। आलू के मैंने छिलके उतार ली है। एक ग्रेटर ले लेते हैं और ग्रेटर से हम आलू को कद्दूकस कर लेंगे। आपके पास मेसर है तो आप मैश भी कर सकते हैं। तो मैंने आलू को यहाँ पे ग्रेट कर ली है। तीनों आलू को हम यहाँ पे डाल देंगे प्याज, एक बड़े साइज का चॉप किया हुआ प्याज, थोड़ा सा हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जितना। दो कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, ये कम ज़्यादा ले सकते हैं मिर्च अपने स्वाद अनुसार। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, ये हाफ टी टी स्पून जो होता है उससे लेना है हमें। और एक छोटा चम्मच हम इस पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पे आमचूर पाउडर डाल देंगे। इसकी जगह आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा धनिया पत्ता, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। फिर हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर दी है। अब इसको साइड में रख देते हैं और ये जो आटा है इसको ले लेते हैं और एक मिनट के लिए हम इसको गूँथ लेंगे। उसके बाद हम इसमें से दो लोई बना लेंगे। बड़े बड़े लोई हमें बना लेना है। फिर आटे को एक चकले में रखते हैं, थोड़ा सा सूखा हुआ आटा लगा करके, और हम इस रोटी को बेल लेंगे। हमें थोड़ा बड़ा साइज का रोटी बेल लेना है। उसके बाद ये जो स्टफिंग मैंने बनाई थी इसको को हम अप्लाई कर देंगे ऊपर से, इस तरह से अप्लाई कर देंगे और रोटी को हम इसे फोल्ड कर लेंगे। अच्छे से फोल्ड करने के बाद एक चाकू ले लेते हैं और चाकू से हम इसको इस साइज में काट लेंगे। तो मैंने इस तरह से काट ली है। दोनों को सेम तरीके से बेल लूँगी। और यहाँ पे मैंने एक स्टीमर को पहले से गर्म होने के लिए रख दी थी। स्टीमर गर्म है तो मैं इस आटे को रख देती हूँ और कवर कर देती हूँ। फिर दस मिनट तक हम इसको कुक करेंगे। दस मिनट बाद ये जो है कुक हो चुका है। तो अब हम यहाँ से निकाल देते हैं इसको। मैंने एक मिक्सिंग बॉल ले ली है, इसमें हम दो अंडे को तोड़ देते हैं। इस नाश्ते को मैं नॉन वेजिटेरियन और वेजिटेरियन दोनों के लिए बताऊंगी। जो भी अंडा खाते हैं उसको इस तरह से बना सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और ऊपर से हरा धनिया को डालकर हम अच्छे से फेंट लेंगे।
फिर एक पैन में हम तेल को गरम कर लेंगे, रिफाइंड ऑयल को। फिर ये जो अंडा का मिश्रण है इसमें हम आटा को डिप करेंगे। ये जो आटा से हमने बनाए थे इसको डिप करेंगे और तेल में रख देंगे। तेल में हम इसको हाई टू मीडियम फ्लेम में पकाना है क्योंकि ये ऑलरेडी कुक है, मैंने इसको स्टीम की थी। तो बस अब हमें इस नाश्ते को जो है खस्ता बनाना है, तो मैंने ये जो प्रोसेस है ये की है। तो इसी तरह से मैं इसको पकाऊंगी। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। एक छोटी सी रिक्वेस्ट रही मेरी आपसे। तो ये जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाए हम इसको निकाल देते हैं और एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे। इसमें हम डाल देंगे वन फोर्थ कप जितना आटा, गेहूं का आटा। फिर हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा धनिया पाउडर, ये वेजिटेरियन लोगों के लिए, जो भी अंडा नहीं खाते हैं उनके लिए। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे पानी और पानी डालकर हम इसका एक घोल बना लेंगे। तो इस तरह का हमें घोल बना के तैयार करना है, बिल्कुल पतला सा। ये आप देख सकते हैं मैंने बना ली है। अब कढ़ाई को, पैन को ले लेते हैं और तेल गरम करके इसमें हम सेम तरीके से आटे के घोल में इस आटे को डिप करते हैं और इसको तेल में डाल देते हैं और हाई टू मीडियम फ्लेम में हम इसको फ्राई कर लेंगे। ये जो नाश्ता है दोनों तरीके से खाने में बेहद ही टेस्टी लगती है। आप जो भी तरीका आपको पसंद आए उसी तरीके से आप बना सकते हैं। शाम के चाय के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। तो तैयार है हमारा नाश्ता, आप कभी भी बनाइए और एंजॉय कीजिए। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले वीडियो में।